सीबीआई विवाद पर बड़ा फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को तगड़ा झटका दिया है। कोर्ट ने आलोक वर्मा को सीबीआई निदेशक के पद पर रहने का आदेश दिया है। इसी मुद्दे पर सरकार की ओर से वित्त मंत्री अरुण जेटली ने फैसले पर कहा कि सरकार ने पूरी कोशिश की है कि सीबीआई की स्वायत्तता बरकरार रहे। केंद्र सरकार ने सिर्फ सीवीसी की सिफारिशों के आधार पर ही सीबीआई के दोनों शीर्ष अधिकारियों को छुट्टी पर भेजा था। अरुण जेटली ने आगे कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले का पालन करेंगे, हालांकि अभी सरकार इस फैसले का अध्ययन करेगी। उन्होंने यह भी कहा कि यह मामला अभी खत्म नहीं हुआ है। सरकार का किसी व्यक्ति विशेष के पक्ष या निष्पक्ष में रवैया नहीं है। जब आरोप लगने के बाद सीवीसी की सिफारिश पर ही सरकार ने काम किया था। वित्त मंत्री ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर आगे कहा कि इससे सीबीआई के डायरेक्टर को संरक्षण मिला है। जो मामला चल रहा था उसमें आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा था। उन्होंने आगे यह भी कहा कि सीबीआई के मामले में दो तरीके के प्रावधान हैं। पहले में अगर ट्रांसफर से जुड़ा मामला होता है तो हाई लेवल कमेटी के पास जाता है, लेकिन भ्रष्टाचार से जुड़ा कोई मामला है तो सीवीसी की सिफारिश पर ही काम हो सकता है। अरुण जेटली ने अंत में कहा कि सरकार का लक्ष्य सिर्फ सीबीआई की स्वायत्तता को बचाना था। गौरतलब है कि सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को बड़ा फैसला सुनाते हुए केंद्र सरकार के उस आदेश को रद्द कर दिया था जिसमें आलोक वर्मा को छुट्टी पर भेजा गया था। सुप्रीम कोर्ट के इस आदेश के बाद आलोक वर्मा दोबारा सीबीआई के निदेशक पद पर बहाल होंगे, जबकि राकेश अस्थाना नागेश्वर राव स्पेशल डायरेक्टर के पद पर बहाल होंगे। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को विपक्ष ने मोदी सरकार के लिए बड़ा झटका करार दिया है। निखिल कुमार, Punjab Kesari, दिल्ली।